BigScreen में आपका स्वागत है। bollywood के दिवंगत दिग्गज कलाकार Rajesh Khanna Dimple Kapadia से शादी और अंजू महेंद्रू के साथ रिलेशनशिप को लेकर खूब चर्चा में रहे थे। डिम्पल राजेश की बड़ी फैन थी और जब एक्टर ने उन्हें शादी के लिए प्रस्ताव दिया तो वे इनकार नहीं कर पाईं। रिपोर्ट्स के अनुसार राजेश एक जमाने में Tina Munim के साथ रिलेशनशिप में आ गए थे। वे ना तो डिम्पल के साथ खुश थे और ना ही टीना के साथ संतुष्ट। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि डिम्पल से शादी मेरी वापसी थी और Tina Munim घावों के लिए बाम। रिपोर्ट्स के अनुसार Dimple Kapadia और राजेश की शादी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा था। राजेश ने अपने 15 साल छोटी डिम्पल से शादी कर ली थी। एक इंटरव्यू में डिम्पल ने बताया था कि मेरे लिए Rajesh Khanna से शादी करना काफ़ी बड़ी बात थी। मेरे लिए ये करियर में सफलता से ज़्यादा बड़ी बात थी। मैं उनकी बड़ी फ़ैन हुआ करती थी। मेरे लिए ये सपना सच होने जैसा था। हालांकि राजेश का सुपर स्टारडम और डिम्पल से शादी जल्द ही फीकी पड़ने लगी थी। रिपोर्ट्स में दावा किया जाता है कि राजेश ने 80 के दशक में अपनी movies के फ्लॉप होने के चलते शराब में डूबना शुरू कर दिया था। इस दौरान भी डिम्पल ने उनका साथ नहीं छोड़ा, जबकि राजेश ने Tina Munim में सहारा देखना शुरू कर दिया। उन्नीस के एक इंटरव्यू में डिम्पल ने कहा, जिस दिन मेरी और राजेश की शादी हुई थी उसी दिन हमारे घर की खुशियां चली गईं। राजेश और टीना ने अपना रिलेशन सार्वजनिक कर दिया था और डिम्पल का झुकाव सनी देओल की तरफ हो गया। हालांकि राजेश डिम्पल को तलाक देने के लिए इसीलिए तैयार नहीं थे क्योंकि वे दोनों बेटियां ट्विंकल और रिंकी को लेकर चिंतित थे। टीना इस बात से काफ़ी खफा हो गई और राजेश को छोड़ दिया। राजेश ना तो डिम्पल से शादी करके खुश थे और ना ही Tina Munim से रिलेशनशिप में संतुष्ट। एक इंटरव्यू में उन्होंने स्वीकार किया कि मैंने डिम्पल से शादी रिबाउंड के चलते की और टीना मेरे जख्मों पर बाम की तरह है। तो गाइस, क्या कहना है आपको इस खुलासे के लिए, प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए BigScreen.